हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप।
Bollywood की ब्लॉकबस्टर फिल्म chak de India आपने देखी होगी, शाहरुख का काम पसंद किया होगा, लेकिन शाहरुख के रोल में जो था वो जो हो रहा है उनके साथ, ये जानिए इस खबर में। ये फिल्म एक हॉकी कोच के जज्बे और उसके समर्पण की ही दास्तान थी। उस फिल्म के रियल लाइफ हीरो और पूर्व भारतीय हॉकी कोच mir ranjan negi अब एक नए मोर्चे से जूझ रहे हैं। वो इंदौर में हॉकी की नई पौध को मैदान दिलाने का संघर्ष कर रहे हैं।
हॉकी एस्ट्रो टर्फ पर खेली जाती है, जिसके खिलाड़ी घास के मैदान पर तैयार होते हैं, वो इंदौर में फुटपाथ पर खेली जा रही है। जहां शोर शराबा है, गाड़ियां आ जा रही हैं और इन बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं भारतीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान mir ranjan negi, जिनकी जिंदगी के संघर्ष पर बनी फिल्म chak de india देश की सबसे सुपरहिट फिल्म साबित हुई, जिसमें mir ranjan negi का किरदार बॉलीवुड के सबसे बड़े सुपरस्टार शाहरुख खान ने निभाया था। लेकिन इस सख्त और सीमेंटेड सतह पर हॉकी की नई नस्ल तैयार करना mir ranjan negi की चॉइस नहीं, मजबूरी है। मजबूरी इसलिए क्योंकि इंदौर नगर निगम प्रशासन ने इनका खेल का मैदान ही छीन लिया है।
हम तो स्टेडियम चाहते भी नहीं, हम नहीं चाहते कि कोई स्टेडियम बने, हम तो चाहते हैं कि एक मैदान बने और उसके पास में एक फेंस लग जाए ताकि लोग अंदर नहीं आए, है ना, और हमें खेलने का मौका मिले। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि अगर मुझे मौका मिला, मैं यहाँ से बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी पैदा करूँगा।
तो सपने हैं हॉकी में देश को गोल्ड मेडल मिले, और सुविधाओं का आलम यह है कि हॉकी की नई पौध को तैयार करने के लिए मैदान नहीं बल्कि फुटपाथ मिला है। फिल्मी पर्दे पर mir ranjan negi का किरदार निभा रहे शाहरुख प्लेयर्स का जोश बढ़ाने के लिए विश्वास दिला गए कि सत्तर मिनट तुमसे कोई नहीं छीन सकता, लेकिन असल जिंदगी में mir ranjan और उनके प्लेयर्स का मैदान ही छीन लिया गया।
हम लोग तो खेल रहे हैं, लेकिन जो बच्चे बिगनिंग से स्टार्ट कर रहे हैं, हॉकी पकड़ना ही इस पे स्टार्ट कर रहे हैं, तो उनको तो इंजरी हो सकती है ना। और इंजरी हो गई, अब इतने छोटे हैं, अभी इंजरी हो गई तो फिर आगे चल के उन्हें दिक्कत होगी।
बहुत ख़राब लगता है कि जिस जगह से मैं निकल के बाहर गया हूँ खेलने, वहीं पे ग्राउंड नहीं है। बहुत टाइम से देख रहे हैं कि सारे बच्चे फुटपाथ पे खेलते हैं, पास में गाड़ियाँ चलती हैं। डर लगता है कि छोटे बच्चे हैं, बॉल लेने भागेंगे, कार वार आके उनको ठोकर मार जाएगी।
mir ranjan negi दो साल पहले मुंबई छोड़कर सिर्फ इसलिए आए थे ताकि वो अपनी कर्मभूमि इंदौर में हॉकी की एक नई नस्ल तैयार कर सकें। ऐसा वो कर भी रहे हैं, लेकिन बिना मैदान के, जबकि फुटपाथ पर हॉकी की ट्रेनिंग के खतरे भी हैं।
एस्ट्रोटर्फ पे आप जिस तरीके से बॉल रोकते हैं वो बिल्कुल अलग है, उसमें बॉल को बिल्कुल हॉकी स्टिक को नीचे लिटा के रोकना पड़ता है, यहाँ पर रोकना अलग है। इसके अलावा जो रनिंग है, जो स्टेमिना भी इनफैक्ट है, वो एस्ट्रोटर्फ का स्टेमिना अलग होता है। तो ये सब गाड़ियाँ जा रही हैं, यहाँ से लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं, बहुत कोफ्त होती है।
इस सिलसिले में ABP NEWS ने इंदौर नगर निगम की कमिश्नर से संपर्क किया, जानना चाहा कि आखिर इन प्रतिभावान खिलाड़ियों को मैदान मिल पाएगा या नहीं।
कोविड की वजह से ये काम प्रभावित हुआ और मार्च के बाद से हम लोग उसमें काम नहीं कर पाए और उसके बाद मानसून आ गया। अब चूंकि मानसून समाप्ति पर है तो नेक्स्ट वीक से दस बारह दिन में वो काम वापस से शुरू होगा।
तो स्टेडियम जब मिलेगा तब मिलेगा। mir ranjan negi के सामने एक नया चैलेंज है। उनके ऊपर सीमेंट कंक्रीट वाली सतह पर चैंपियन तैयार करने का बड़ा जिम्मा है।
ये हालात है हमारे खिलाड़ियों के। इस पर बात करने के लिए ब्रजेश राजपूत इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए। ब्रजेश, खेलेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया, लेकिन खेलने के लिए मैदान मिलेगा तभी तो खेलेगा इंडिया।
हाँ, निश्चित ही बहुत दुखद बात है और ये ऐसी खबरें हर कुछ दिनों में कहीं ना कहीं से आती रहती हैं कि किस तरीके से हम लोग खेल को बढ़ावा देने की बात तो करते हैं, मगर उसके बाद हालत ये होता है कि जो बड़े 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 प्लेयर्स होते हैं, जब वो अपना समय देते हैं इन सारे प्लेयर्स के लिए तो उनको ना सुविधाएं मिलती हैं और ना ही ना ही बच्चों को प्रतिभाएं तो हमारे पास बहुत सारी होती हैं, मगर हम यदि हम अच्छे कोच जो समय देना चाहते हैं, बच्चों को आगे लाना चाहते हैं, जब उनको सुविधाएं नहीं देते फिर यही हाल होता है कि जब ओलंपिक्स और बड़े इवेंट में हम लोग को मेडल नहीं मिलते तो हम लोग रोना गाना करते हैं कुछ दिन और फिर वैसे भूल जाते हैं। तो निश्चित ही mir ranjan negi मुंबई छोड़ के इंदौर आए थे कि अपने शहर की प्रतिभाओं को निखारें, मगर जिस तरीके से उनके साथ रवैया किया जा रहा है वो बेहद दुखद है और अब तक उनको ग्राउंड नहीं मिल पाया है।
जी जी ब्रजेश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस बड़ी खबर पर हम बने हुए हमारे खेल संवाददाता कुंतल चक्रवर्ती भी हमारे साथ हैं। तो Chak De India fame mir ranjan negi को अपने हॉकी खिलाड़ियों को प्रैक्टिस फुटपाथ पर करवानी पड़ रही है। हमारे साथ इस खबर पर कुंतल चक्रवर्ती हमारे खेल संवाददाता बने हुए हैं, उनके पास चलते हैं। आ, कुंतल, जैसा कि हमने सुना mir ranjan negi कह रहे हैं कि एस्ट्रोटर्फ पे जब खेलते हैं तो आपको स्टिक जो है वो एस्ट्रोटर्फ पे सटा के खेलनी होती है, यहाँ फुटपाथ पे आपको हल्की सी उठाकर खेलनी है। इस तरह तो इस फुटपाथ पर प्रैक्टिस करने से खिलाड़ियों का खेल ही खराब हो जाएगा।
देखिए, एस्ट्रोटर्फ में जो खिलाड़ी खेलते हैं वो नॉर्मल जो ग्रासी ग्राउंड होते हैं उसमें भी खेलकर कोई फायदा नहीं होता है, क्योंकि आजकल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जो है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी जो है वो एस्ट्रोटर्फ में ही होता है, चाहे वो जूनियर सीनियर कोई भी लेवल पर। लेकिन यहाँ तो मैदान छोड़ दीजिए, यहाँ तो आपको खेलना पड़ रहा है हॉकी ऐसे सड़क पर। तो mir ranjan negi जो है इसके आगे शायद वो खेल मंत्री से बात करने वाले हैं, क्योंकि वो ज्यादा तो कुछ नहीं मांगे थे। पिछले दो सालों से वो एक एक मैदान मांग रहे थे, छोटा सा एक मैदान जिसमें एक फेंस होगा और वहां वो हॉकी सिखा सके क्या खिलाड़ियों को। तो पिछले दो सालों में उनको को, कोई मैदान नहीं मिला हॉकी का, और अब शायद वो खेल मंत्री से बात कर सकते हैं इसको लेकर।
जी बहुत शुक्रिया आपका कुंतल तमाम जानकारी के लिए। सोचिए, इतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा खिलाड़ी अपने लेवल पर प्रयास कर रहा है, लेकिन स्थानीय प्रशासन सुस्त पड़ा है। नमस्ते भारत में कुछ और खबरें कर रही हैं, आपका इंतजार।